ये कैसे हो सकता है कि एक मर्द के पेट में बच्चा हो और उसे इसके खबर 36 साल तक ना हो? क्या कोई लड़का हजारों वोल्ट बिजली का जटका खाकर भी बच सकता है? इसका जवाब है हाँ. हमारे आज के इस वीडियो में हम ऐसे इनसानों को देखेंगे जिन्नोंने कुद्रत का एक अलग ही रंग पेश किया. जिनने देखकर आप हैरान होंगे और साथ ये बात दूसरों को बताने और दिखाने के लिए मजबूर हो जाएंगे. पॉल करसन जरगोर से देखे इस इनसान को जो आपको नीले रंग का दिखाई दे रहा है. मगर हैरत की बात तो ये है कि इस इनसान ने किसी भी तरह का नीला रंग नहीं लगा है. जबकि नीले रंग का ये इनसान इस दुर्गती से पहले हैंडसम और स्मार्ट था, जो किसी हीरो से कम नहीं लगता था, मगर एक दिन इस आदमें का दिमाग कुछ जरूरस से ज़ादा ही चल गया, इस बंदे ने अपने ही उपर एक घरीलू नुस्खा आजमा लिया, जिसके बाद ये अच्छा बला इंसान ब्लू मैन, यानि कि नीला आदमी दिखने लगा, दरसल इस बंदे ने सिल्वर आयोनाइजड पानी पी लिया था, और तोर इस पानी को इसने अपनी स्किन पे भी किसी क्रीम की तरह चुपड लिया था, जानते हो पॉल ने ऐसा क्यों किया, बात दरसल ये है कि ये साहव अपनी फ्लैकी स्किन के लिए कोई कारगर इलाज भूंड रहे थे, इस धीरे-धीर इनका कलर नीला होता चला गया, मगर चमडी का यही एब उन्हें एक सेलैबरेटी बना गया, आज वो संसार में काफी लोक प्री हैं, मगर आप ऐसा करने की गलती का तैमत करना, जूलिया, जलाटा, जुन्थेल, फ्रेंड्स ये वो लड़की है जो आपके किसी लचीली महिला के तौर पर जाना जाता है, जिसके लचीले बदन का अनोखा प्रदर्शन आपको बार-बार हैरत में डाल सकता है, जर्मनी की रहने वाली जूलिया का बदन इतना लचीला है कि ये किसी भी डिब्बे या सूटकेस में आसानी से समा जाती है, और अपने शरी इस दिखने वाला ये लड़का है दीपक जांगडा, मगर ये साधारन तो बिलकुल भी नहीं है, ये लड़का हर्याना राज्ये के सोनिपत जिले कराने वाला है, साधारन से दिखने वाले इस लड़के का सबसे असाधारन काम ये है कि इसके शरीर पे सैंकडो वोल्ट की बिजली का जटका बेअसर हो जाता है, इस बात का पता दीपक को तब चला जब वो घर के खराब टीवी को ठीक करा था, इसी दोरान इसने पाई मिस्टेक नंगे तार को छू लिया, उस दिन दीपक को पता चला कि उसके शरीर पर बिजली के जटके बेअसर है, यहीं नहीं इसके बाद दीपक ने ये भी परखना चाहा कि उनका शरीर आखिर कितने वोल्ट बिजली का करंट जहल सकता है, आपको बता दे जहां 27 वोल्ट का जटका किसी इंसान की जान लेने के लिए काफी है, वहीं 11,000 वोल्ट बिजली का जटका भी दीपक पर बेअसर साबित जब कि इतने लाइट से करीब 500 घरों का अंधेरा दूर हो सकता है, आपको बता दे दीपक के शरीर पे कई एक्सपरिमेंट भी हो चुके हैं, ये जानने के लिए कि आखिरी ये कैसे संभव है, कि एक इंसान पर बिजली का करंट बेअसर हो जाता है, लेकिन इसका कोई जब भी जान लो, जो निहाई चौका देने वाला है, और कुदरत के नियमों के खिलाफ भी, फ्रेंट्स आपको जानकर थोड़ा आजीब लग सकता है कि संजू भगत नाम के इंसान के पेट में कोई ट्यूमर नहीं, बलकि इनके पेट में दो जुड़वां बच्चे थे, कमाल की बात की इस बात का पता संजू भगत को 36 सालों तक नहीं पता चला, मगर जब ऑपरेशन किया गया, तो डॉक्टर्स के साथ सबी लोग हैरान रह गए, उनके पेट में कोई ट्यूमर नहीं था, बलकि उनके पेट में जुड़वां बच्चों के मृत भून थे, जो की इनके जनम के टाइम से ही इनके शरीर में मौझूद थे, एना हैरानी की जियान क्लार्क जियान के रास्ते का पत्थर ना बन सकी, जियान ने हर बाधा को हसकरपार किया, मानो हिम्मत की एक ठूक मार कर उसने रा के सभी पहाड धराशाई कर दिये हो, बच्चपन से ही अनाथ जियान को गूद लेने वाले दमपती ने कभी कलपना भी नहीं की थी, कि एक दिन यही अपंग बच्चा, एक रैसलर और दुनिया के लिए एक प्रेड़ना बन जाएगा, जिन्दिगी को बिंदास तरहिके से जीने वाले जियान संगीत में ड्रम बजाने का भी मजा लेते हैं, फिलाल वो अलंपिक हेलों में इपनी जीत का जंडा गाड़ने के लिए अभ्यास करने में जुटे हुआ है, जियान क्लार का कहना है कि इस दुनिया में असंभव कुछ भी नहीं है, अगर आप किसी चीज को करने की ठान ले तो, जियान क्लार की पीट में गुदे, टैटू को देखकर आप और भी शर्मिंदा हो जाएंगे, जियान क्लार की पीट पे लिख नो एक्सक्यूस यानि अपनी लाचारी का रोना मत रो आगे बढ़कर वो कर दिखाओ जो आप करना चाहते हो दोस्तों आप कोई वीडियो कैसे लगा हमें कॉमेंट में जरू बताना साथ ही इसे लाइक शेर सब्सक्राइब भी कर देना जैहिंद वंदे मातरम